प्रकाशक पे पटल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आज की इस बैठक में अठारा जुलाई के शाम आज हम एक बहुत सुनर सी कहानी पढ़ने वाले हैं बिना स्पेस वाला कहानी अलका प्रमोजी की लिखे हुई है जानी मानी लेखी का, उपन्यासकार, सहितकार और आज अलका जी हमारे पीच मौजूद है हमें बहुत खुशी हो रही है हमारे साथ बैठकी टीम में हमेशा कीता रहे हैं शामिल है पुनम एहमत, बहुत सुन्दर कहानी का को सुन्दर रचना का जबीताय भी लिखती है बहुत सुन्दर सुन्दर का जबीताया यह दो आप की बैठक है सब्सक्राय कंग करूं? पूनम पाठक प्यारी सी, मुस्कुरादी सी पूनम पाठक बहुत सुन्दर कहाणिया लिपती है और जल्दियम इनकी एक कहाणी पढ़ने वाले हैं पूनम जी आपका भी बहुत-बहुत स्वागत हैं और हमारे साथ मौजूद है पूनम मित्तर पूना मिटर जी यह तो स्पोर्स परसन है उनको इन स्पोर्स में बहुत दिल्चस्पी है थोड़ा बहुत पढ़ती लिखती भी है लेकिन खास तोर से उनको गाने में बहुत दिल्चस्पी है और डांस बहुत दिल्चस्पी है तो ललित कलाओं में इतनी दिल्चस्पी के साथ उनम का ये एक नया ये जो है प्रयास है इसमें हलाकि हम तीन कहानी में आप देख चुके हैं और उसमें उनको बहुत सारी सराना भी मिली है उनम इतल एक बर फिर आपका बहुत-बहुत स्व सेमारि ये बेठ्क का हिस्सा बन रहे हैं एक नौजवान साथी बहुत प्यारे से वक्तार आपका बहुत-बहुत-बहुत स्वागत है वक्तार रहमान बहुत सुन्दर बोलते हैं और आवास के धनी है कलं हैं और इसके साथी साथ मीडिया से बड़ी शिदत से जुड़े मतलब इनकी रूर्स जूरी होगी, तो वो असर इनकी बातचीत में, इनकी लहजे में दिखता है, बकार आपका बहुत-बहुत स्वागत है बैठक में और हमारा हिस्सा बनने के लिए, बैठक का हिस्सा बनने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद है, और हमारे साथ आज की बै बरिष्ट बत्रकार हैं, रश्णाकार हैं और ललित कलाओं में उनकी बहुत ही दिल्चस्पी रही है और हमें समय समय पर उनका मार्गदर्शन भी मिलता रहा है अशुक जी का बहुत बहुत हन्दवाद बैठक में हमारा साथ देने के लिए तो अब हम कहानी शुरू कर रहे ह बिना स्पेस वाला नेहा तुने ये बहुत अच्छा किया जो बेटी को देगी तेरा जीवन बदल गया तो कितनी इंट्रस्टेटेटेट नहीं तुट है धीरे बोलो रीमा आर्या सुनेगी तो गजब हो जाएगा क्या आर्या को पता नहीं है यार मेरे हिसाब से तो बच् चाहिए नहीं नहीं मैंने आर्या को कुछ नहीं बताया है वारतालाप कमरे की देवारों को लांग कर आर्या के कानों से जा टकराया कुछ देर तो आर्या के मस्तिष्क में अंकित ही नहीं हो पाया कि बात उसी की हो रही है और जब हुआ तो उसके रोम रोम में कान हो गए ये क्या कह रही है रिमांटी, क्या उसी की बात हो रही है? हाँ, ममी ने नाम तो उसी का लिया है, उसे लगा कि कोई भूकम पा गया जिसमें उसका अस्तित पहचान सब ढह गया, और रह गया वहाँ एक मिट्टी का धेर, जिसका ना तो कोई आकार था, ना अतीत का कोई चिन जिस्ते उसकी पहचान हो, ये स्तिती असाहे थी, वो धरधराती हुई ममी के पास पहुंची, ममी, ये मैं क्या सुन रही हूँ, आप लोग मेरे ममी पापा नहीं है, और आस तक मुझे ये बात नहीं बताई, मेरे ट्रस्ट तोड़ दी आप लोगोंने, नहीं बेटा, ये क कैसे सोच लिया तुमने, तु तु मेरा बच्चा है, मेरे जान है तु बेटा, नहा ने आर्या के जलते प्रश्णों पर अपने प्यार की थंडी बूंदे छिड़कने का प्रयास किया, पर वो कुछ बूंदे तो छन से तपती आग पर पड़ी और भाप बनकर उड़ गई अरे आर्या बेटा, तुझे क्या पता नहा तुझे कितना प्यार करती है, तु उसकी तमन्ना है, सपना है, जिन्दगी है रीमा ने बिर्डी बात को संभालने का असफल प्रयास किया, मगर आर्या ने रीमा की बात हवा में उड़ा दी नो डाउट, वो मुझे प्यार करती है, मेरा बहुत ध्यान भी रखती है, लेकिन सच यह है कि उन्होंने मेरी आइडेंटिटी मुझसे चुपाई, यह दोखा नहीं है बताइए कैसा लगेगा, मुझे आज पता लगा कि मेरे असके लिए मम्मी पापा कोई और है इससे कोई फरक नहीं पढ़ता बेटा, तो क्यों इन्विकार की बातों से परिशान हो रही है, यहाँ, आँ, मेरे पास बैक, आँ, इधार आँ मम्मी, मुझे बस यह बताओ, मेरे मम्मी पापा कौन है नहा ने इस सवाल का कोई जवाब नहीं दिया, वो सत पर हाथ रख कर बैठ गई पच्ता तो रिमा भी रही थी, पर तीर तो कमान से निकल चुका था विसफोट हो चुका था, और चारों और अनिस्चित्ता का धुआ फैल कर सब की आखों को कड़वा रहा था शाम को मानस आये, तो घर में तनाव की गंध बिना बताए ही सुंगली, पर कारण का अंदाजा तो उन्हें भी नहीं था हेलो रिमा, हाओ आर यू? आई अरे लिया, तुमने रिमा को कुछ खिलाया पिलाया नहीं क्या? माननस ने बताबरन को सामाने करने का प्रयास किया, पर जवाब में नहा चुप ही रही तो मानस घवरा गए नेहा ने हाथ से कमरी की और संकेत किया मानस दोड़कर आर्या के कमरी की और गए वहाँ अंदीरा था उन्होंने आर्या को आवाज दी तो उसके सुबकनी की आवाज सुनाई दी मानस ने लाइट जलाई तो आर्या पिस्तर पर ओंदे मूँ पड़ी सुबक रही थी अपने दिल के टुकड़े को दुखी देखकर मानस का दिल भी रो उठा उन्होंने उसके सिर पर हाथ पिरते हुए कहा क्या हुआ मेरी परी को मुझे पता है आप मेरे पापा नहीं हो आप लोग मेरे ममी पापा नहीं है यू चीटेड मी पापा यू चीटेड मी वो तकिये पर गिरकर जोर से रो पड़ी मानस के दिल पर मानो किसी ने मुक्का मार दिया हो लेकिन उन्होंने खुद को संभाल कर कहा देखा, मैं तुम्हे बताने ही माला था आप जूट बोल रहे है आज जब मुझे पता चल गया तब आप कह रहे हैं कि बताने ही वाला था इसा नहीं है, कई बार सोचा तुम्हे बता दूब लेकिन एक ड़ था हम तुम्य को न दें मेरे मम्य पपा कौन है? उन्होंने मुझे आपको क्यों दे दिया? क्या मैं illegitimate थी, unwanted थी? नहीं आल्या, यह कैसी बाते कर रही हो? तो उन्होंने मुझे आपको क्यों दे दिया? कोई अपना बच्चा किसी को ऐसे ही दे देगा? ऐसे ही नहीं तो मैं बड़े प्यार से मांगा था हमने डाक्टर ने जब बताया नेहा मां नहीं बन सकी तो बहुत दुख हुआ और नेहा वो तो डिप्रेशन में चली गई उसकी हसी रिक हो गई कहीं जाबी भी तो सब के बच्चे देखकर और दुखी हो जाती उसकी ये हालत देखी नहीं जा रही थी उसका सिर्फ एक ही रास्ता हमें एक बच्चा गोद ले ले पर मुझे कहां से लाया अप लो ये तो बता रहा हूँ उन्हीं दुनों मेरे भश्पन का दोस्त रोहित और उसकी वाइफ अनीटा कुछ दुनों के लिए हमारे धार आये थे उनके दो बच्चे थे और अनीटा फिर से मा बनने वाली थी रोहित की नौकरी छूड़ दे थी और वो उन दुनों बहुत परेशान था पैसू की तो उन्होंने अपनी घरीबी की वज़े से मुझे आपको दे दिया नहीं रोहित कंफ्यूज था करे तो क्या करे और अगर हम बच्चे को तरस रहे दे हमने उनके सामने जोली फैला दी उन्होंने हमारी जोली भर की और तुम हमारे गूद ले आ गे यानी कि मैं एक अन्व उन्होंने आपको देख कर मुझ से छोटका रहा पाया आपति नहा भी रीमा को भेज कर आ गई आया को हस्ते देखकर उसकी जान में जान आइ उसने उसके सिर पर हात फेरते वे कहा हाँ चलो हसी तो मेरी बेटी पता है तू कौन है तू है इस घर की रॉनक मेरे कलेजे का टुकड़ा है तू और मेरे भी एक बात पूछो आपके पास मेरे मम्मी पापा की फोटो तो होगी न मतलब मेरे बाइलोजिकल मम्मी पापा हाँ है दिखाता हूँ मानस अलमारी से पुरानी फोटो निकालने दूसरे कमरे में गए नेहा पीछे-पीछे आकर बुली यहाँ क्या कर रहे हैं आर्या को रोहित और अरीता की फोटो दिखा रहा हूँ है आपको हो क्या गया है मेरी बच्ची कहीं उनके पास चली गई तो हम उसके भी नग कैसे जिएंगे देखो ना, वो बच्ची नहीं है, उन्नी साल की हो गई है, उसे सब कुछ पता चली गया है, तो उसके सवालों के जवाब तो देने ही होंगे ना हम ये भे तो कह सकते हैं ना, कि हमारे पास सब उनका फोटो, पता, कुछ नहीं है उसे नब बताने से ही उसका विश्रास चूता है, अगर चाहती हो वो हम पर भरोसा करे, तो उसे सब कुछ पताना ही होगा नहीं तो उसे चैन नहीं मिलेदा, हो सकता है, आप उसे खो भी देने नहीं, ऐसा मत कहो कहकर नहा, चुप हो गई, काश उसे पता होता कि रीमा उसके जीवन में इतना बड़ा ववंदर ले आएगी, तो वो उसे अपने घर कभी भी अमंत्रित ना करती मानस और नहा ने रोहित और अनिता की फोटो आर्या को दिखाई, आर्या बहुत देर तक फोटो देखती रही और कुछ सोचती रही मानस और नहा कोई अंदाजा नहीं लगा पा रहे थे कि आर्या के मन में क्या चल रहा है, आर्या ने एक और धमाका कर दिया पापा, मुझे इन लोगों से मिलना है इन लोगों से? पर बेटा, ये लोग तो अमेरिका में रहते हैं अमेरिका में? हाँ बेटा, कुछ सालों बाद रोहित को अमेरिका में जॉब मिल गई थी और वो वही सुठ हो गये तो मेरी उनसे फोन पर बात करवाईए और प्लीज ये मत कहिएगा कि आपके पास उनका contact number नहीं है आर्या ने मानस और नेहा के सामने इंकार करने के सारे रास्ते बंद कर दिये थे नेहा के पेरों तले धर्ती खेसग गई वो बेचैन होकर पहलने लगी उसने आर्या को विश्वास दिलाने का पूरा प्रयास किया कि वो उसे कितना प्यार करती है उसके बिना नहीं रह सकती पर आर्या को एक ही धुन थी कि उसे अपने मम्मी पापा से बात करनी है मिलना है हार कर मानस ने रोहित को फोन करके सारी बात बताई और आर्या से बात करने को कहा वो चाहता था कि रोहित आर्या को समझाए कि अब उसके मम्मी पापा मानस और नेहा ही है पर उसकी आशा के विप्रीब रोहित ने तो उसे अमेरिका आने का आमंत्रन दे डाला यार रोहित, तुम ये क्या कह रहे हो, तुमको तो आर्या को समझाना चाहिए था, तुम उसे अमेरिका बुला रहे हो, इस तरह तो वो हमसे दूर हो जाएगी, और कहीं वो ही रुख गई तो, हम उसके बिदा नहीं रह पाएंगे आर्या ने खाना पीना छोड़ दिया, एक तो अपने जन्म दाता मम्मी पापा से मिलने का कौतुहल और अमेरिका गूमने का आकरशन, उधर नेहा ने भी बिस्तर पकड़ लिया, पर आर्या के हट की जीत हुई मानस और नेहा ने इश्वर पर फैसला छोड़ कर दिल पर पत्थर रख लिया और अमेरिका जाने की कैयारी करने लगे नया देश, वहां का ग्लैमर, अमेरिका वाले मम्मी पापा का गर्म जोशी भरा स्वागर, उनकी संपन्नता, बहुत कुछ बाहें फैलाई, प्रतिक्षा रथ था अमेरिका में आर्या के लिए 25 दिन कब बीद गए, पता ही नहीं चला, वहां उसके भाई बैन मौली और मौनू से उसकी ऐसी दोस्ती हो गई कि लगता ही नहीं था कि पहली बार मिले हैं शायद इसी को कहते हैं कि खून, खून को खीचता है, जाने का समय करीब आने लगा एक दिन नेहा और मानस भारत लोटने से पहले खरीदारी करने बाजार गए थे आर्या मौली और मौनू के साथ बातों में मगन थी, पते उसने जाने से मना कर दिया बातों बातों में आर्या ने कहा गाइज, यहां इतने दिन कैसे बीट गए, पता ही नहीं चला, रियली, I will miss you all तभी वहां रोहित और अनीता भी आ गए, अनीता ने उसे इंप्यार करते वे पहा आर्या, तुम यही रुख जाओ बेटा हमारे पास आर्या को पता था कि नेहा और मानस कभी भी उसे भेजना नहीं चाहेंगे वो तो अमेरिका ही नहीं आना चाह रहे थे, उसने जब यह बात सबको बताई, तो मनू बोला अगला आए, अगला आए, नाव रहे अडल्ट, यही डोड़ी ने कहा, यहाँ आए, यहाँ तो हमें एक मॉम डड़ की रोक्टोक से परिशाल है, ऐस विचारी को तो दो जहलने पड़ेंगे आर्या बट यू मस्ट आस्क यू पैरेट नेहा और मानस बाजार से लोटकर पैकिंग कर रहे थे कि तभी आर्या आई और नेहा से बोली मम्मी यह लोग कह रहे हैं मैं यही से ग्रेजुशिन कर लूँ क्या तो तुमने क्या कहा बिटा वैसे आइडिया पुरा नहीं है ओफो मम्मी आपको छोड़ने को कहा कह रही हूँ मैं तो बस यहाँ पढ़ने की बात कर रही हूँ वैसे भी इंडिया में मैं कौन सा आपके पास रहती दिल्ली बैंगलोर चेंड़ी इतनी सारी उनिवस्टिक के फॉर्म भरे हैं जहां एडमिशन हो जाता वहीं चली जाती तो फिर अमेरिका ही क्यों नहीं आर्या वहां की बात दूसरी है बेटा और देखो ना सबसे बड़ी बात तो यह है कि हम तुम्हें अमेरिका में पढ़ाने का खर्च नहीं उठा सकते ना उसकी फिक्राप मत करिये मॉम डैड मेरा खर्चा उठाने को तैयार हैं क्यों वो तुमारा खर्ची उठाएंगे तुम हमारी बेटी हो पर अगर वो अपनी खुशी से मेरा खर्च उठा रहे हैं तो आपको प्रोब्लम क्या है मानस उठका रोहित के पास गए और कहा रोहित तुम मेरी बेटी को क्यों भड़का रहे हो तुम फूल रहे हो कि मैंने तुम्हें अपनी बेटी दी है पर आर्या कानूनन हमारी बेटी है तुम अब उससे हमसे नहीं ले सकते मानताओ मानस अब वो तुम्हारी बेटी है यह सच है कि उस वक्त हम एक और बच्चे के लिए तैयार नहीं थे और उसी माइंसेक में जब तुमने मुझसे बच्चा मांग लिया तो मैं मना नहीं कर पाया हमने तुम्हें अपनी बेटी देत हो दी और बाद में बहुत पच्चता है इस बात के लिए अनीता आज तक मुझे कोस्ती है यह कहो अब तुम्हारी नियत में खोट आ गया है नहीं मानस तुम्हारी बात समझो तुमसे आर्या को चीनना नहीं चाहता राज जब में पास सब कुछ है तो इल्मन में अक्सर आता है कि मौली और मौनू की तरह आर्या को भी अच्छी एजुकेशन मिले और यकीन मानिये भाई साब वो आगकी ही बेटी रहेगी हम तो सिर्फ उसका फ्यूचर बहतर बनाना चाहते है मानस और नहा को ये परस्ताव मंजूर नहीं था पर आर्या को तो मानो जादू की छड़ी हाथ लग गई थी जो उसे जिल मिलाते सपनों के संसार में ले जा सकती थी इस तेव्र प्रकाश की चकाचोंद में मानस नहा का पौर दुलार सब धूमिल पड़ गया था ना आर्या को मानस के तर्थ मनुहार दिखाई दिये सुनाई दिये ना नहा के आंसू दिखाई दिये उसे तो बस अब अमेरिका में पढ़ना था अमेरिका में पढ़ना रहना हर यूवा का सपना होता है उसे अफसर मिल रहा है तो फिर वो इसका लाव क्यों न उठाए नेहा और मानस के संसार में अंधेरा चा गया पर वो क्या करते जब आर्या वापिस आने को तयार ही नहीं थी आखिर उन्हें उसे वहीं छोड़ कराना पड़ा समय बीटता गया एक शाम मानस और नेहा चुप चाप बैठे थे उन्हें पता ही नहीं चला कि कप जाए ठंडी हो गई वो दोनों ही कहीं खोए थे शायद उन दोनों के बीच पसरा मौन ही बोल रहा था तभी घंटी की आवाज ने उनके मौन को भी तिकने ना दिया नेहा ने कहा मानस के मूँ से निकला अरे आर्या मानस के आवाज सुनकर नेहा घवराकर बहर भागी उसने आर्या को देखा और दोड कर उसके गले से लिपट गई नेहा के तोवाशों की धड़ी लग गई पिर अचानक उसने आर्या को सेवं से अलग करते में खाहा मेरी बच्ची तू यहां कैसे आई कैसे मतलब अपने घर आने के लिए भी कैसे सोचना पड़ता है क्या नहीं नहीं मैं तो बस यह पूछ रही थी कितने दिन के लिए आई है अब यहां से पढ़ने के बाद जाओंगी अगर वहां कोई जॉब मिल गया और आप दोनों भी साथ से ले तो पचला तुम वहां से लेजुचन नहीं करेगी पापा आप मुझे बारबर भगा क्यों रहे हैं मुझे यहीं पढ़ना है इतनी आसानी से आपका पीचल नहीं छोड़ने वाली और तेरे मॉम देड़? वो तो बस मुनो और मॉली के मॉम डेड है मॉम को तो आप जैसा हलवा बनाना भी नहीं आता और नहीं डैड पापा की तरह मेरे साथ चेस खेल पाते हैं कहते में आरे हैं सोफिय पर पैर फैला कर ऐसे बैठ गई जैसे अभी अभी कॉलिज से लोटी हो फिर कुछ पल मानस और नहा को देखकर भीगे से स्वर में बोली सच बताओं पहले अमेरिका के आगे मुझे कुछ सोच ही नहीं रहा था लेकिन वहां रहने लगी तो पता लगा वो जमक दमक साब नकली थी माम्मी पापा की Most Wanted आ रिया वहां बिलकुल अकेली पड़ गई वहां तो किसे को किसे से मतलब ही नहीं फैम्ली जैसा कभी कुछ लगा ही नहीं सबको अपनी अपनी इस्पेस चाहिए मैं नहीं रह सकती उनकी साथ मुझी तु अपना घर ही प्यारा है बिना इस्पेस वाला नहा और मानस ने आर्या को गले लगा लिया आर्या के लोटी घर की दरो दिवार जैसे चहक रही थी मानस और नहा का दिल पूल साहलका हो गया था इस समय तीनों के बीच पसरा मौन बहुत कुछ कह रहा था जो तीनों साफ साफ सुन पा रहे थे और वहां कोई स्पेस नहीं था अब बिना स्पेस वाले घर का कोना कोना मुस्कुरा रहा था कहानी में तांप खूलती है भी तांप ट्रूद्य थीаль इसको प्रत्यता था प्रत्त फूलते है था लिए क्ARA़गों को नहीं था मौने यह प्रत्त शाली है कि आप लोगों ने कहानी में रांप जोगती है इसको कहना चाहिए बहुत अच्छा थैंक यू सो मच और अब प्रकाशक की शाम को यही पर विराम देते हैं